कुछ लोग इतने बदनसीब होते हैं कि उनकी बदनसीबी कभी उनका पीछा नहीं छोड़ती है। आज की कहानी में भी कुछ ऐसा ही होता है। एक लड़की, उसकी बदनसीबी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। वो वाकई बहुत परेशान थी और उस परेशानी से निकलने के लिए उसने तमाम कोशिशें की, मगर उसकी कोशिशें नाकाम हो रही थीं और वो जितना उस परेशानियों से निकलने की कोशिश कर रही थी उसमें उतना ही उलझता जा रही थी। और साथ वो अकेली नहीं थी, दो नन्ही जान भी उसका वैसे ही पीछा कर रही थी, वैसे ही उलझती चली जा रही थी कि क्या कभी वो दो नन्ही जान और एक बड़ी लड़की उस परेशानी से, उस बदनसीबी से बाहर निकल के आ सकेगी। यह भी भविष्य के गर्भ में छिपा है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है Madhya Pradesh के इंदौर और जबलपुर की। दरअसल एक 14 साल की लड़की है और उसकी बदनसीबी की कहानी शुरू होती है सन 2013 से। ये सन 2013 का वो वाकया है जब कोर्ट ने उसके माता और उसके पिता को हमेशा हमेशा के लिए अलग रहने की हिदायत दे दी कि अब आप साथ नहीं रह सकते, क्योंकि उसके मम्मी और उसके पापा अक्सर झगड़ा करते थे, अक्सर घर में शोर शराबे की आवाज़ें आया करती थीं। वो लड़की कई बार अपने परिवार को समझाने की कोशिश भी करती थी, मगर उसकी कामयाबी या उसकी सफलता कभी मिल ही नहीं पाई और वो लड़की उन अपने माँ बाप में लगातार पिसती चली जा रही थी। सन 2013 में जब कोर्ट ने आदेश दिया कि तुम दोनों अलग रह लो, तो वो दोनों तो अपने अपने रास्ते चले जाते हैं और अपनी अपनी गृहस्थी बसा लेते हैं, मगर ये लड़की अकेली रह जाती है, जिसकी उम्र 14 साल है, नाम Priya है और वो वहीं जबलपुर में ही किसी के यहाँ प्राइवेट नौकरी करती है और नौकरी कर कर अपना पेट पालना शुरू कर देती है। जैसे जैसे वक्त गुजरता है वैसे वैसे वो लड़की बड़ी भी होने लगती है और सन 2017 में जब वो लगभग 17 साल के आसपास की हो जाती है, तब उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जो कि बिलहरी का रहने वाला है, नाम उसका Amit Cholkar है। Amit Cholkar उसको इतना प्यार करता था कि उसकी हर छोटी-छोटी ज़रूरतों का ख्याल रखता था और वो दोनों पहले दोस्ती, फिर वो दोनों प्यार में रहने लगे और ये प्यार का उनका लिव इन रिलेशनशिप में इनका बंद संबंध बन गया। वक्त गुजर रहा था, दोनों एक दूसरे का बहुत ज़्यादा ख्याल भी रखते थे और जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ रहा था उन दोनों की दोस्ती और भी गहरी होती चली जा रही थी। मगर अचानक ही ये Amit Cholkar बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है और ये लड़की अकेली रह जाती है। इस लड़की ने Amit का काफ़ी इंतज़ार किया, मगर उसे फिर सफलता नहीं मिली। एक दो साल गुजर जाता है, तब तक ये लड़की Priya अकेली ही रहती थी और इसकी मुलाकात एक इंदौर के विजयनगर का रहने वाले एक लड़के से हो जाती है और उस लड़के से रहने के बाद ये दोनों एक शादी के बंधन में बन जाते हैं और शादी कर लेते हैं। ये ज़िंदगी बहुत ही अच्छी कट रही थी और उसको बहुत प्यारी सी बेटी ने जन्म लिया। उसके घर में खुशियों की किलकारी गूंजने लगी। तब वो पुरानी ज़िंदगी को याद करती थी तो लगता था कि शायद अब उसकी ज़िंदगी में जो दुख आए थे वो अब कभी भी नहीं आएंगे।
मगर उसके साथ ऐसा कुछ नहीं था। वो जो सोच रही थी वो शायद गलत था। और सन 2020 आता है और एक दिन ऐसा होता है कि उसके पति के मोबाइल पर कुछ ऐसी तस्वीरें आ जाती हैं जिन तस्वीरों को देखकर उसके पति की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। वो हिल जाता है। वो अपनी पत्नी को अपना मोबाइल दिखाता है और मोबाइल दिखाने के बाद कहता है कि ये वीडियो, ये फ़ोटोग्राफ्स किसके हैं। दरअसल ये वीडियो और फ़ोटोग्राफ्स किसी और के नहीं थे, खुद Priya के थे और Amit के थे। दोनों ही आपत्तिजनक स्थिति में थे और वो वीडियो एक दो नहीं थी, कई सारी वीडियो थी और वो बहुत सारे फ़ोटोग्राफ्स थे। उन फ़ोटोग्राफ्स को देखने के बाद, उस वीडियो को देखने के बाद उसके पहले पति को इतना गुस्सा आता है कि उसे वो छोड़कर हमेशा के लिए चला जाता है। अब फिर से Priya अकेली हो जाती है। अब उसकी ज़िंदगी में अब एक बेटी है और Priya, ये दोनों ही अपनी ज़िंदगी को फिर से चलाने की कोशिश करते हैं। और एक दिन अचानक ही उसकी मुलाकात बाज़ार में होती है उसी Amit Cholkar से, जो उसका पहला बॉयफ्रेंड था, पहला उसका दोस्त था, जो उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था। फिर से ये दोनों साथ-साथ रहने लगते हैं और साथ-साथ रहने के बाद फिर से एक लिव इन रिलेशनशिप वाले संबंध बंधन में बंध जाते हैं और ज़िंदगी से अच्छे से गुजरने लगती है। मगर इसी बीच उसको एक और बेटी पैदा हो जाती है। अब उसके पास दो बेटियां हैं, एक उसके पहले पति से थी और दूसरी बेटी उसके बॉयफ्रेंड से थी। मगर उसे लगा कि शायद अब उसकी ज़िंदगी फिर से पटरी पे आ जाएगी। उसने Amit को काफ़ी कस्में खिलाई, काफ़ी उसे द-, वादा लिए कि तुम कोई कभी मुझे छोड़ के नहीं जाओगे, बस मेरे साथ ऐसे ही रहना, मैं काफ़ी दिनों से परेशानी झेल रही हूँ, अब मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं होता। Amit ने उसको भरोसा दिलाया कि तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम लोग साथ रहेंगे और साथ-साथ ही ज़िंदगी बिताएंगे। मगर एक दिन उसकी ज़िंदगी में ऐसा आता है जो शायद कभी नहीं आना चाहिए था। ये Amit Cholkar जो रहने वाला है, Jabalpur के आसपास जो गांव लगता है बिलहरी, वहाँ का रहने वाला है। उसने अपने दोस्तों को इनवाइट किया और घर पे एक पार्टी रखी और पार्टी रखने के बाद रात को इन लोगों ने काफ़ी तादाद में दारू भी पी थी और दारू पीने के बाद अब ये लोग घर पे ही रुक जाते हैं। यहाँ पर तीन दोस्त होते हैं और ख़ुद Amit Cholkar होता है। Amit Cholkar ने अपने तीन दोस्तों के साथ मिलकर अपनी ही पत-, अपनी ही प्रेमिका, अ, Priya के साथ ऐसा किया जो शायद नहीं करना चाहिए था और उसके साथ पूरी रात उन्होंने, अ, दुष्कर्म किया। हालांकि वो विरोध कर रही थी, मगर उन्होंने धमकी दी कि अगर विरोध किया तो हम तुम्हारी बेटियों को मार डालेंगे। बेटियों की ज़िंदगी बचाने की वजह से ही वो उस रात चुप रही, मगर उसका चुप रहना वो बहुत ज़्यादा गलत साबि-, साबित हुआ, जो शायद, अ, आगे भी उसे इस बात की उम्मीद नहीं थी कि जो आज हुआ है वो आगे भी होगा। और ये सिलसिला शुरू हो जाता है और उसके बाद कभी इंदौर में तो कभी एक इलाका है मेहर में, उसके साथ वही फिर दुष्कर्म की घटना। अब उसका जो प्रेमी है वो भी और उसके प्रेमी के तीन दोस्त वो भी आए दिन उसके साथ वही दुष्कर्म की घटना को अंजाम देने लगे।
जब वो इन सबसे तंग आ चुकी थी, उसने कहा कि अब मुझे शायद इसका विरोध करना चाहिए। तब तक वैसे काफ़ी देर हो चुकी थी, मगर 11 नवंबर को, यानी 11 नवंबर 2021 को वो इंदौर के थाने में पहुंचती है और वहां जाकर उन चारों आरोपियों के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज कराती है। पुलिस ने Amit Cholkar, उसके तीनों दोस्तों को हिरासत में लेकर जेल भेज दिया और जब उनसे पूछताछ की तो वाकई चौंकाने वाली बात भी सामने आई। दरअसल उसके पति के पास जो फोटोग्राफ्स, जो वीडियो पहुंचे थे, वो किसी और ने नहीं पहुंचाए थे, बल्कि Amit Cholkar ने ही पहुंचाए थे। Amit Cholkar ने उसकी शादी तुड़वाने के लिए ही ये सब काम किए थे और जब वो उसके साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा था तभी वो उसके साथ उसकी सहमति से वीडियो बनाया करता था। Priya कभी नहीं जानती थी कि जो वीडियो उसके साथ बन रही हैं वो कभी उसके लिए नासूर भी बन सकती हैं, उसकी ज़िंदगी को एक कालिख पोत सकती हैं। मगर उसने उस पर इतना भरोसा किया कि शायद यही उसकी ज़िंदगी का हमसफ़र होगा। वो हमसफ़र नहीं था, बल्कि एक दगाबाज दोस्त निकला। उसने दग, दोस्ती में भी दगाबाजी की और उसकी ज़िंदगी को छोड़कर वो चला भी गया। साथ ही उसकी पति जब उसकी ज़िंदगी में आता है तो उसको पति को भी छोड़ने पर उसने मजबूर कर दिया। फिलहाल वो चारों आरोपी तो जेल चले गए हैं, मगर अब Priya की उम्र 2021 में 22 साल की हो गई है। दो बेटियां हैं, एक बेटी की उम्र लगभग तीन साल के आसपास है, दूसरी बेटी अभी लगभग एक साल के आसपास ही है। तो सोचने वाली बात यह है कि Priya की ज़िंदगी में आगे क्या होगा और इन बच्चों की परवरिश कैसे होगी, ये वाकई अपना आप में एक सवाल बना हुआ है। काश ही उसने सन 2013 में जब अपने माता-पिता जो उसके अलग हुए थे उन्हीं में से किसी एक को चुन लिया होता तो उसकी ज़िंदगी में शायद इतनी परेशानियां कभी नहीं आती। कहते हैं कि बिना माँ-बाप के बच्चों की जो परवरिश होती है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। बिना माँ-बाप के बच्चे पल तो जाते हैं लेकिन वो सक्सेस कम ही हो पाते हैं। कहते हैं कि जिन बच्चों पर माँ-बाप का साया नहीं होता उनके बच्चों की ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, अंधकार में ही मानी जाती है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है कि आपकी ज़िंदगी में अगर, अगर कभी ऐसा हो या आपके मिलने वाले के साथ कभी ऐसा हो तो क्या रास्ता चुनना चाहिए और क्या नहीं चुनना चाहिए। इसीलिए ये कहानियाँ आपको सुनाई जाती हैं। आप अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।